बित्रो आज हम आपको बहुत ही शक्तिशाली ऐसे वशीकरन उपाय के बारे में बताएंगे जिसे करके आप किसी भी इंसान को इस्तरी पुरुश कोई भी हो अपने वश में कर सकते हैं मातर बीस मिनट में वो इनसान आपके वशी भूत हो जाएगा आपके वश में हो जाएगा जो कुछ भी आप कार्य उससे कराना चाहते हैं स्री हो पुरुश हो कोई भी विद्र हो आप उस कार्य को उसके द्वारा करा सकते हैं और यदि आप किसी को अपने करीब लाना चाहते हैं तो ला सकते हैं यदि आप अपने प्यार महबत में असफल हैं और किसी को पाने में असफल हैं तो इस वशी करन अपाई के द्वारा आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं मित्रो गलत मन्शा गलत धरना से किसी के साथ ऐसा ना करे यदि आप किसी को दिल से अपने करीब लाना चाहते हैं या किसी से बहुत ही जरूरी ऐसा कारे कराना चाहते हैं जो कोई अच्छा कारे हो तब आप इस उपाई को करें क्या करना है मित्रो आपने चार काली मिर्च के दाने लेने हैं किसी भी दिन करें से समय आपने मित्रो रात को करना है आठ बजे से दो बजे के वीच में क्या करना है मित्रो आपने मित्रो चारों काली मिर्च के दाने लेकर बिना कुछ भी बिचाए जमीन पर बैठ जाना है एकांत में जमीन पर बैठें अपनी बैठने की जो दिशा रखें जो मुख की दिशा होगी वो धक्षिनड़ की रखें यानि साउत के दिशा रखें और उसके बाद आपने चारों दाने आपने अपने दाइं हाथ में रखने हैं और एक मंत्र का उच्छारण करना है क्या बोलना है मित्रो आपने अभीकत्र वश्यम वीडियो में लिखा हुआ दिखाया गया है मित्रो एक बार बोलना है दाएं हाथ से एक काली मर्च का दाना बाएं हाथ में रख ले फिर दुबारा बोलना है एक दाना और बाएं हाथ में रख ले तीन बार बोलना है चार बार बोलना है चार बार आपने यही अभीकत्र वश्यम बोलना है और बाएं हाथ में दाने रखते जाने है उसके बाद आपने चारों जो दाने हैं बाएं हाथ में रखे हैं उन्हें आप किसी भी एक स्थान पर घर में या तो समाल दे या अपनी जे लिब में रख लें या तक्य की नीचे रख लें आप समाल करोसे हो जाएं सुबह जब आप उठें प्रात्य सबसे पहले बिना कुछ भी किये आपने ये दाने निकालने और दाने लेकर आपने घर के दरवाजे से बाहर निकल जाना है और बाहर निकलने के बाद मित्रो आपने क्या करना है चारों दिशाओं में एक स्थान पर कैसे भी आप खड़े हो जाएं और अपने चारों और आगे पीछे दाएं बाएं आप इन दानों को एक एक करके फैक दें ध्यान रहे मित्रों बाएं हाथ ही इस्तेमाल करें दाएं ह हाथ में आपने वो दाने रखती है आप इनको दुबारा दाया हाथ नहीं लगाएंगे मित्रों बस इतना आप कर लेंगे वो इंसान जिसके लिए आपने से किया है वो आपके वशी भूत हो जाएगा जिस समय आप मंत्र बोलेंगे यानि जो छोटा सा मंत्र आपने बोला उसे बोलेंगे हर बार उस इंसान को अपने मन में सोचना है अपने जिसे आपने वशी भूत करना है अब दें इजाज़त में तो अगली वीडियो में फिर मुला कात होगी एक बहुत ही सरण परंतु शक्तिशाली उपाई के साथ